जो स्वपर से, खुद पर से, पर पर जाता है, वो ग्यानी है, खुद की जगे, दूसरे की सोता है, वो ही ग्यानी है, और बहुत एक ही वाक्य में उन्होंने मुझे ग्यान का अर्थि समझाया दिया। मित्रों मैं बहुत छोटा था, तब गुजरात विद्यापित की लाइबरेरी में किताब लेने के लिए गाया था, वहाँ एक बहुत गांधियन विजूर्ग मुझे मिल गए, मैंने उनको पूछा, वैसे ही समवाद हो रहा था, क्योंकि मैं तैतरी उपनी सत को लेकर पढ़न के लिए मेरे घर पे ले जा रहा था, तुन्हें न पूछा, कि तुम तो 17-18 साल के युवाओ, तैतरी उपनी सत पढ़कर इस जमाने में क्या करोगे, मैंने बोला, मुझे मेरे गुरू ने बताया है कि तैतरी उपनी सत पढ़े बगर तेरी सिक्सा समाप्त नहीं होगी, त कि ज्यान का अर्थ क्या है, कोई बहुत अच्छा संगीत के ख्षेत्र में आगे बढ़ जाएगा, तो वो भी एक ज्यान है, कोई अंतिरिक से ख्षेत्र में आगे बढ़ जाएगा, तो वो भी एक विज्यान है, कोई साइंस के अंदर रिसर्च एंड डेवलप्मेंट तो वो भी एक ज्यान है कोई बहुत बड़ा ज्यनित्यग्य होगा तो भी एक ज्यान है कोई अर्थ साक्तर के खेत्र में भी विशद हो जाएगा विद्वान हो जाएगा तो भी एक ज्यान है तो ज्यान का सच्चा अर्थ क्या है मैं बहुत किसो रवस्ता में था मैंने बुला है आपने तो मुझे असमवंजस में डाल दिया मेरी ग्यान पिपासा पर ही क्वेस्चन मार्क कर दिया कि अब ग्यान कहां से प्राप्त करें ग्यान का तो बहुत व्यापक अर्थ है उन्होंने का ग्यान का वापक बहुत व्यापक अर्थ नहीं है बहुत छोटा सा अर्थ है जो स्वपर से खुद पर से पर पर जाता है वो ग्यानी है खुद की जगे दूसरे की सोता है वो ही ग्यानी है और बहुत एक ही वाक्य में उन्होंने मुझे ग्यान का अर्थ समझाय आज आप लोग समाज जीवन में एक यहां से सिक्सित होकर दिक्सित होकर जा रहे हैं मैं आपको इतना जरूर कहना चाहूंगा अपनी जरूर सुचे युवाओ इसमें कोई बुरा ही नहीं है अच्छा जीवन जीने का आपका अधिकार है आप भारत के नागरिक हो आपको संपूर्ण अधिकार है दुनिया में सबसे अच्छा जीवन जीने का और आपको जीना भी चाहिए मगर उसके साथ-साथ एक समय उनके लिए भी निकालना, जिनके लिए अभी भी अच्छा जीवन स्वपन है, जिनके लिए अभी भी सिक्सा एक स्वपन है, जिनके लिए आज भी दो वक्त की रोटी स्वपन है, अपने साथ-साथ उनका भी विचार करिएगा, तो आपका जो कोर्स यहां से करकर आप जा रहे है उसकी परिपूर्ती अपने आप हो जाएगी तो और यह विचार जब आप करते जाएंगे तो आत्म संतोस का अनुभव होगा और मैं आपको बताता हूं सैंकडो करोडो रूपया कमाने के बाद भी जो संतोस प्राप्त नहीं होगा एक व् जरूर रखेगा झाल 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 झाल